नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं CGPSC mains answer writing. CGPSC mains answer writing के आज मैं पेपर सिक्स के पार्ट थ्री के लिए बात करने वाला हूं, जिसे हम बोलते हैं छत्तीसगढ़ में सामाजिक परिदृश्य या सोशल एस्पेक्ट ऑफ छत्तीसगढ़। अगर आप इस पार्ट से देखेंगे तो आज की इस पार्ट में मैं आपके लिए जो पर्यटन वाला सेक्शन है उसको टच करना चाहता हूँ, क्योंकि वो सेक्शन है जहां से आपको दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर के भी प्रश्न बनते हैं। तो सबसे पहले अपन एक काम करते हैं, पिछले पांच साल में आपके लिए कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं सब क्वेश्चन को एक बार देखते हैं। उसके बाद जो अभी ट्रेंड बढ़ रहा है तो किस प्रकार से क्वेश्चन बदल रहे हैं, अगर क्वेश्चन का सिलेक्शन यही क्वेश्चन आया है तो वो क्वेश्चन को क्यों दिया है, इसको भी एक बार समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद देखेंगे कि अगर अपन एक आंसर राइटिंग करना चाहे, एक बेहतर लेखन अगर करना चाहें तो किस प्रकार हम चीजों को बढ़िया तरीके से लिख सकते हैं कि अगर वो नंबर देने वाला नंबर काटना भी चाहे तो हम कैसे उसको मजबूर करेंगे कि वो ज्यादा से ज्यादा हमको क्या दे पाए, नंबर दे पाए। तो चलिए भाई, बिना किसी देर के, बिना किसी विलंब के प्रारंभ करें। तो देखिए, अगर हम बात करते हैं पिछले पांच सालों में, तो देखिए सबसे पहले तो दो नंबर वाले प्रश्न आए, इसमें क्या लिखा है आपके लिए, राष्ट्रीय उद्यान और आपके लिए अभ्यारण्य, पहला क्वेश्चन आपको ये देता है। दूसरे प्रकार के क्वेश्चन में दिया है सिहावा का आपके लिए महत्व पूछा है, गिरौदपुरी का महत्व पूछा है, तपकरा एक गांव को पूछा है, उसके बाद क्या लिखा है, जलप्रपातों को पूछा है, उसके बाद आपके लिए किसी भी एक स्थल के धार्मिक महत्व को पूछा है। देखिए मैं आपको बस वैरायटी समझाने की कोशिश कर रहा हूं, उसके बाद देखेंगे कि हम क्वेश्चन को कैसे बेहतर लिख सकते हैं। देखिए उसके बाद क्या लिखा है, कुटुमसर गुफा क्यों प्रसिद्ध है। उसके बाद लिखा है सिरपुर का क्या महत्व है, उधर सिहावा का महत्व पूछा था, इधर सिरपुर का महत्व पूछा है। फिर राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल पार्क और सेंचुरीज के बारे में बात कर दिया है, रामगढ़ हिल के बारे में बात किया है, जोगी मारा केव के बारे में बात किया है, राजिम के ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व का वर्णन करने बोला है, और फिर से आपके लिए दो नेशनल पार्क के बारे में बोल दिया। अब देखिए एक क्वेश्चन आपको आया आठ नंबर में कि छत्तीसगढ़ के किसी भी एक संरक्षित पुरातात्विक स्मारक का वर्णन कीजिए, हमारे ऊपर चॉइस दिया। और एक क्वेश्चन आया जो आपके लिए थोड़ा टिपिकल रहेगा, कौन सा आपके लिए, बारसूर, बारसूर पुरातात्विक स्थल का महत्व का विवरण दीजिए। अब देखिए सबसे बड़ा दिक्कत तो यह है कि सर अगर इसको क्वेश्चन को लिखे तो किस प्रकार से लिखे। देखिए आपको मैं पहले ये चीजों को बताने की कोशिश कर रहा हूं कि क्वेश्चन आपके लिए आया कैसे। अगर आप क्वेश्चन को थोड़ा सा देखने की कोशिश करें तो हमको क्या पूछा है, या तो कोई ऐतिहासिक हिस्टोरिकल दूसरा आपके लिए पुरातात्विक कोई आर्कियोलॉजिकल या कोई धार्मिक स्थल पूछा है, या हम देख रहे हैं कि हमको क्या पूछा है, प्राकृतिक या नेचुरल प्लेस पूछा है या रिलीजियस प्लेस पूछा है। देखिए तो एक हमारे लिए हिस्टोरिकल, दूसरा आपके लिए आर्कियोलॉजिकल, तीसरा हम देखेंगे रिलीजियस और चौथा हमारे लिए क्या, नेचुरल। तो इस प्रकार के मतलब बोलेंगे तो पर्यटन में इसी प्रकार के प्रश्न बनते हैं। अगर आप इसको प्राकृतिक को भी तोड़े तो इसमें आपको क्या पूछा है, या तो गुफा को पूछा है, तो अपन रामगढ़ की पहाड़ी है, सॉरी इसमें क्या देखे थे, जोगी मारा आपके लिए देखे थे। उसके बाद हमको पूछा है यहाँ पे आपके लिए पहाड़ी, पहाड़ी में दो प्रकार के प्रश्न आए हैं। पहले आपके लिए सिहावा पर्वत को पूछा है और दूसरा दूसरा आपको पूछा है रामगढ़। अब रामगढ़ पहाड़ी को भी पूछेगा। अब रामगढ़ की पहाड़ी में ही हम हमको आता है गुफा, और गुफा में भी हम दो तीन प्रकार के प्रश्न देखे। सबसे पहले हमको क्या पूछा था गुफा में, जोगी मारा गुफा पूछा था, जोगी मारा गुफा। और उसके बाद हम देखे थे कि हमको क्या पूछा है, कुटुमसर गुफा। मतलब ये इस प्रकार आपको देखो, या तो गुफा पूछेगा और आपको पहाड़ी। अब उसके बाद लिखा ऐतिहासिक, ऐतिहासिक जगह में आपको बहुत सारे हमारे पास ऐतिहासिक स्थल है, उन स्थलों को पूछा है पुरातात्विक स्थल। तो जो ऐतिहासिक होता है लगभग वो क्या होता है आपके लिए पुरातात्विक। और धार्मिक में देखोगे आपको जैसे गिरौदपुरी को पूछा है तो वो गिरौदपुरी को नहीं पूछ रहा है, वो पूछ रहा है आपको किसको, सतनाम पंथ को। तो ये सतनाम पंथ से रिलेटेड है इसलिए पूछा है। अगर वो इसको पूछ सकता है गिरौदपुरी को, तो हमारे यहाँ अगर ईसाई धर्म को देखा जाए तो ईसाई धर्म में आपको क्या पूछ सकता है, वो अलग से आपको यहाँ से पूछ सकता है आपको कुनकुरी, दो नंबर में बिल्कुल क्वेश्चन आ सकता है, चार नंबर में कुनकुरी से क्वेश्चन बन सकता है। और एक जगह है हमारे लिए मदकू द्वीप, तो ये मदकू द्वीप पूछ सकता है। अगर वो मुस्लिम वाले स्थलों में जाएगा, मुस्लिम संप्रदाय में जाएगा, तो मुस्लिम संप्रदाय में हमारे लिए कौन सा जगह है आपके लिए, लुथरा शरीफ। ये लुथरा शरीफ पे आपको दो नंबर का क्वेश्चन आपको बन सकता है। तो हमको चीजों की वैरायटी को देखना है कि वो किस प्रकार से प्रश्न पूछ रहा है। अगर हम क्या करेंगे, चीजों को देखते देखते चलेंगे तो हमको चीजें आती आती चलेगी। अब देखिए उसके बाद अगर मैं यहाँ से क्वेश्चन लूं, देखिए अगर सिरपुर के पुरा सॉरी सिरपुर पुरातात्विक एवं ऐतिहासिक स्थल का वर्णन कीजिए, अगर मैं ये क्वेश्चन को आपको दो नंबर में, चार नंबर में, आठ नंबर में और पंद्रह नंबर में बताने का कोशिश करूं तो ये क्वेश्चन कैसे बनेगा। देखिए दो नंबर में, चार नंबर में, आठ नंबर में और इसी को पंद्रह नंबर में। देखिए हम सब हमको सब चीजें आती है, लेकिन उसको कैसे रिप्रेजेंट करना होता है। और देखिए मैं एक क्वेश्चन ये लिया हूं, इसके बाद दो क्वेश्चन और लूंगा जिसको दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर में आपको करके दिखाऊंगा। तो एक ही फॉर्मेट को जब मैं तीन जगह अलग अलग जगह चलाऊंगा तब आपको क्या होगा, आप चीजों को सीखोगे कि आपको कैसे चीजों को बेहतर ढंग से लिखना है। देखिए भाई अगर अपन बात करते हैं सिरपुर का, तो सबसे पहले तो अपन क्या करें, किसी भी स्थल का अगर अगर अपन क्या कर रहे हैं उसके बारे में लिख रहे हैं तो पहले उस उस जगह के बारे में, उस स्थल के बारे में, उस साइट के बारे में हमको थोड़ा सा सोचना। तो सिरपुर हमारे लिए सबसे पहले क्या है, एक ऐतिहासिक स्थल है।
तो इतिहास के बारे में पता चलता है कि नहीं। दूसरा हमको क्या है, एक आर्कियोलॉजिकल या पुरातात्विक स्थल भी है। तीसरा हमारे लिए क्या है, एक धार्मिक स्थल है। उसके बाद चौथा चौथा हमारे लिए क्या है, एक प्राकृतिक स्थल है। ये हमारे लिए है कि नहीं, देखिए ये। अब उसके बाद अपन देखेंगे सिरपुर में, तो ये ये कौन से कोई नदी वदी के किनारे है क्या, तो हमको देखना है कोई बैंक ऑन सिटी है क्या, तो ये महानदी के किनारे है, महानदी के किनारे है कि नहीं है जी। अब देखो, अब हमको इसी में एक विशेष चीज निकालना है जो कोई और इस इस जगह को कॉम्पिटिट ना कर सके। तो हमको पता है सिरपुर जो है एक ऐसा स्थल है जहां छत्तीसगढ़ का पहला लाल ईंटों निर्मित मंदिर था बनाया गया था, जिसे आज के टाइम में अपन क्या बोलते हैं, सिरपुर मंदिर या लक्ष्मण मंदिर। तो हम विशेष के रूप में क्या बोल सकते हैं, इसी में हमारे पास लक्ष्मण मंदिर या इसी में हमारे पास क्या सिरपुर का विष्णु मंदिर। ये जो ये है, ये हमारे लिए क्या है, छत्तीसगढ़ में लाल ईंटों निर्मित, लाल ईंटों निर्मित छत्तीसगढ़ का पहला मंदिर है। अरे यह सुनो, तो ये हमको चीजों को थोड़ा सा देख के चलना है कि हमको किन चीजों पर हमको डील करना है। और अगर ये सिरपुर हमारे लिए एक जगह मिला है तो अब हम अगला पॉइंट ये देखें कि सिरपुर का अगर ये क्या है, हम क्या बोल रहे हैं इसको पुरातात्विक स्थल है, तो इसकी खुदाई, इसका एक्सकवेशन किसी ना किसी के निर्देशन में, किसी ना किसी के डायरेक्शन में हुआ होगा। अगर हमको पता है तो हम बिल्कुल लिखेंगे। अब इसको क्यों, अगर हम बोल रहे हैं पुरातात्विक स्थल में, तो जो सिरपुर है छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा, लार्जेस्ट, सबसे बड़ा आपके लिए क्या है, पुरातात्विक स्थल है। लार्जेस्ट आपके लिए क्या है, आर्कोलॉजिकल साइट है जी। तो पहला ये। अब ये किसके निर्देशन में खुदाई हुई, तो ये डायरेक्शन में देखते हैं तो किसके निर्देशन पे हुआ, तो हमारे पास है क्या, गंगाधर मोरेश्वर दीक्षित। तो हमको याद रखना है जी गंगाधर मोरेश्वर दीक्षित। अब देखो, अगर थोड़ा सा और कंसाइज हो जाए, थोड़ा सा हमको डेट याद करने में अगर हम अच्छे हैं तो हमको याद रखना है यहाँ से क्या, 1953 से 1955 का ये जो टाइम पीरियड था, तो देश आजाद हुआ, देश आजादी के बाद आफ्टर इंडिपेंडेंस हमको ये क्या हुआ, खुदाई हुआ या एक्सकेवेशन हुआ। तो हमको ये चीजों को याद करना है, ठीक है जी। अब ये हमारे लिए दो नंबर में। अब ऐसा जगह आपको राजिम भी पूछ सकता है, बिल्कुल पूछ सकता है, ऐसा जगह आपको ताला गांव को भी पूछ सकता है, तो ऐसी चीजें बन सकते हैं। मान लो आपको ताला गांव को यही क्वेश्चन को पूछा तो ताला गांव को कैसे लिखे, ताला गांव हमारे लिए एक ऐतिहासिक, पुरातात्विक, धार्मिक और प्राकृतिक स्थल है जिसकी खुदाई कहाँ पे आपके लिए ये। अब देखो ताला गांव पे अपन देखते हैं तो ताला गांव हमारे लिए 1987 में उसको क्या किया गया, खोदा गया पुरातत्व विभाग के द्वारा। और हम यहाँ लिखे एक नदी के किनारे है, तो वो कौन सा नदी के किनारे है, मनियारी नदी के किनारे है। हम बोले कि ये लक्ष्मण मंदिर या विष्णु मंदिर लाल ईंटों निर्मित मंदिर है। हमको पता है कि अगर हम ताला गांव में देखेंगे तो ताला गांव में छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीनतम या ओल्डेस्ट टेम्पल ऑफ छत्तीसगढ़ है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, देवरानी जेठानी शिवा टेम्पल या देवरानी जेठानी शिव मंदिर, उसी को बोलते हैं, तो है कि नहीं। तो अगर हमको चीजों को दो नंबर में लिखना है तो हमारे पास पहले एक फ्रेम हो कि कैसे दो नंबर में किसी भी चीज के बारे में अपन उसको लिखे करके, तो ये हमको ऐसा चीजों को लिखना है। अगर हम इसी को थोड़ा सा आगे बढ़े तो अगर हम सिरपुर के बारे में जाएं तो सिरपुर को हम और कैसे लिख सकते हैं, देखिए भाई, तो देखिए अगर हम इसी को क्या देखें, सिरपुर का, सिरपुर का ऐतिहासिक महत्व देखिए, सिरपुर का ऐतिहासिक महत्व, सिरपुर का ऐतिहासिक महत्व या इसी को बोलना चाहिए आपके लिए क्या, हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस। देखिए तो सबसे पहले अपन क्या पढ़ते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ते हैं। तो छत्तीसगढ़ में उसका कोई विस्तार नहीं। अगर वैदिक काल में देखा जाए तो ऋग वैदिक काल का छत्तीसगढ़ से कोई संबंध नहीं, लेकिन उत्तर वैदिक काल में हमको क्या मिलता है, जब हम उत्तर वैदिक काल पढ़ते हैं तो रामायण और महाभारत पढ़ते हैं, तो महाभारत काल में हमको यहाँ की कुछ जानकारी मिलती है। तो महाभारत काल में हमारे पास कौन थे आपके लिए, अर्जुन, अर्जुन और अर्जुन की पत्नी कौन थी हमारे पास, चित्रांगना। तो ये जो चित्रांगना थी और चित्रांगना, इसी का एक पुत्र था, पुत्र का नाम क्या था हमारे लिए जी, बभ्रुवाहन। ये जो बभ्रुवाहन था, ये बभ्रुवाहन की राजधानी, ये जो इसकी बभ्रुवाहन की राजधानी और ये बभ्रुवाहन की राजधानी को क्या आपके लिए चित्रांगनपुर या चित्रांगपुर करके जो आपके लिए मेंशन किया जाता है, एड्रेस किया जाता है, और यही जगह को आज के टाइम में अपन क्या बोलते हैं, इसी जगह को बोलते हैं हम लोग सिरपुर। तो ये देखो, ये पहले दो नंबर में हम क्या करें, पहले दो नंबर में सिर्फ हम ये बताएं कि सिरपुर को हम कैसे लिखें। अब दूसरे नंबर में हम ये बता रहे हैं कि सिरपुर का ऐतिहासिक महत्व क्या है। अब अगले, अगले दो नंबर में अपन क्या करेंगे, देखिए ये हमको सबको पता है ना जी, सिरपुर को आपके लिए महाभारत काल में क्या बोला जाता था, चित्रांगदपुर या चित्रांगपुर बोला जाता था। और ये क्या है, अर्जुन और चित्रांगना का पुत्र कौन था हमारे लिए, बभ्रुवाहन। उस बभ्रुवाहन की क्या थी ये राजधानी, बोलो या सुनो। आगे बढ़े क्या, अब देखिए अगला हम लोग चलते हैं, तो अगला हमको क्या चलना है, इसी में अगर हम देखें कि सिरपुर का एक बार इतिहास देख ले कि सिरपुर बना कैसे। तो सिरपुर का अगर इतिहास देख लिया जाए, हमको चीजों को थोड़ा पॉइंट बना बना के क्या करना है, लिखना है, ताकि हम चीजों को बेहतर ढंग से क्या कर सके, आपके लिए प्रेजेंट कर सके। अब देखिए सिरपुर का इतिहास, अगर हम सिरपुर का इतिहास देखें यहाँ पे, तो ये हमारे लिए क्या चीज है, दे, देखिए अब सिरपुर बना है तो हमारे लिए सरभपुरी शासक था, सरभपुरी एक डायनेस्टी था, सरभपुरी शासक था हमारे पास, उसका नाम था आपके लिए सुदेव राज, या इसी को अपन बोलते थे महासुदेव राज, महासुदेव राज। तो ये सुदेव राज या महासुदेव राज, ये हम इसको जानते हैं। तो ये सुदेव राज या महासुदेव राज जो थे, इसके द्वारा सिरपुर शहर का क्या किया गया, निर्माण करवाया गया, सिरपुर शहर का निर्माण।
अब सिरपुर शहर का निर्माण कराया गया तो इसी आपके लिए सरभपुरी शासकों में एक और शासक थे, कौन हमारे पास, प्रवर राज प्रथम। ये जो प्रवर राज प्रथम थे, इन्होंने क्या किया, सिरपुर को, सिरपुर को क्या किया आपके लिए, सरभपुरी शासकों का, सरभपुरी शासकों का क्या बनवाया जी, इसी को सरभपुरियों की राजधानी बनवाए, स्थायी राजधानी। इससे पहले राजधानी कहाँ होती थी, प्रसन्न मात्रा के समय में प्रसन्नपुर या मल्हार होता था हमारे लिए। तो हमको ये याद करते करते चलना है। आगे बढ़े क्या, अब देखिए ये हो गया हमारे लिए सिरपुर का इतिहास, ये हो गया सिरपुर का महत्व। अगर हम इसी सिरपुर का थोड़ा सा और चीजों को बढ़े कि सिरपुर के बारे में हम और क्या जानते हैं, तो देखिए भाई सिरपुर का अगर हम देखें, सिरपुर का अगर सिरपुर के महत्व में ही जाए, ये हम लोग लिखे थे यहाँ तक राजधानी। अब देखो यही सिरपुर है, इसी सिरपुर का अगर इतिहास देखा जाए तो हमको क्या पता चलता है बाद में कि ये हमारे पास दो ठो आपके लिए क्षेत्रीय राजधानी था, क्षेत्रीय राजवंश, सॉरी क्षेत्रीय राजवंश या रीजनल डायनेस्टी। ये जो क्षेत्रीय राजधानी था, रीजनल डायनेस्टी था, इसमें हमारे पास पहला क्या बोले अपन, सरभपुरी। तो सरभपुरी वंश में आपके लिए दो लोगों को पढ़े, पहले का नाम क्या था अपन, सुदेवराज। सुदेवराज क्या किया था, इसको निर्माण करवाया था। और इसी में थे कौन आपके लिए, प्रवर राज प्रथम। प्रवर राज प्रथम, ये जो प्रवर राज प्रथम थे या प्रवर राज फर्स्ट जी थे, इन्होंने क्या किया था, इसको राजधानी के रूप में स्थापित किया था या राजधानी बनाया था। अब देखिए हमारे पास एक और डायनेस्टी है, कौन सा, पांडु। ये जो पांडु डायनेस्टी है, तो पांडु डायनेस्टी पूरा क्या किया, इसको अपना पूरा राजधानी मान के प्रशासन किया या एज अ कैपिटल क्या किया, यही से अपने पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को रेगुलेट किया। तो ये हमको पता है पांडुओं के बारे में। तो ये हमारे लिए सिरपुर का इतिहास। अगर इसी सिरपुर के इतिहास में अगर थोड़ा सा अगर हम चीजों को और देखें, देखिए भाई ये आपके लिए महाभारत काल में, अगर इसी महाभारत के बाद थोड़ा सा और चढ़ोगे तो हमको क्या मिलता है, बौद्ध काल। ये जो बौद्ध काल है, बौद्ध काल में हमको पता चलता है कि महा सॉरी गौतम बुद्ध जी, गौतम बुद्ध जी बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए, प्रचार प्रसार के लिए फॉर प्रमोशन क्या किए थे, ये सिरपुर आए। और सिरपुर जब आए ये, तो ये अपने जीवन का तीन माह यहीं पे क्या किए थे, व्यतीत किए थे या स्पेंड किए थे। तो ये अपने जीवन का तीन साल यहीं रहे। और देखो इसकी जानकारी हम ऐसे बिना बेतुके बात नहीं कर रहे, हमारे पास क्या है, कुछ एविडेंस है, तो उस एविडेंस को हमको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। तो देखिए हमारे पास क्या है, एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है, बौद्ध टेस्ट है, उसका क्या नाम है हमारे पास, अवदान शतक। ये अवदान शतक से हमको ये जानकारी, ये इंफॉर्मेशन मिलता है। दूसरा हमारे पास एक क्या थे, वेन सॉन्ग। ये वेन सॉन्ग, वेन सॉन्ग का यात्रा वृत्तांत था या ट्रेवोलॉग था। तो इसका जो ट्रेवोलॉग था, इसका यात्रा वृत्तांत था, उसका नाम था क्या आपके लिए, सी की।
ये जो सी यू की है इसमें इन्होंने क्या किया है आपके लिए छत्तीसगढ़ को, छत्तीसगढ़ को किया सलो शब्द से क्या किया है, मेंशन किया है, किया सलो। तो ये हमको याद रखना है जी। देखिए हम तीन पॉइंट चार पॉइंट अगर हम इसको सिरपुर को कितने नंबर में लिखते हैं, आठ नंबर में। तो पहला सिरपुर के बारे में थोड़ा सा लिख देते हैं, दूसरा हम लिखे सिरपुर का ऐतिहासिक महत्व, तो हम बता देंगे महाभारत काल में भी आता है, बौद्ध काल में भी आता है। उसके बाद सिरपुर का इतिहास देखिए तो सिरपुर कौन बनाया, सिरपुर को राजधानी कौन बनाया। उसके बाद हम देख सकते हैं कि कौन कौन से डायनेस्टी ने इसको आपका राजधानी मान के यहाँ से प्रशासन किया, हम इसको भी देख सकते हैं। अब देखिए अगला, ये हमको आगे, अब ये ये हो गया हमारे लिए क्या, सिरपुर का इतिहास। अब हम देखेंगे सिरपुर का वैश्विक महत्व, ग्लोबल इंपॉर्टेंस। तो सिरपुर का वैश्विक महत्व, अगर ये सिरपुर का वैश्विक महत्व या ग्लोबल इंपॉर्टेंस देखा जाए तो हमारे पास, हम अभी किसी की बात कर रहे थे, वेन सॉन्ग। वेन सॉन्ग क्या था, एक चीनी यात्री था, ची, ची, चीनी आपके लिए चाइनीज क्या था, ट्रेवलर था, वो आया आपके लिए छत्तीसगढ़। तो इसके किताब का क्या नाम था, अभी हम थोड़ी देर पहले पढ़े थे, सी यू की। ये जो सी यू की था इसमें इन्होंने छत्तीसगढ़ को क्या बोला, किया सलो। अब ये इसका ये खास बात है, जो ये सी यू की का किताब है, आज देखोगे देश का लगभग जो जो इतिहास लिखता है जिसमें चाइनीसों के बारे में बात होता है, भारत के बारे में बात होता है, उसमें एक व्यक्ति कौन आता है, वेन सॉन्ग। और वेन सॉन्ग ने छत्तीसगढ़ को आपके लिए वैश्विक पटल पे या फिर आपके लिए ग्लोबल स्टेज में क्या किया, फेमस किया। तो ये क्रेडिट किसको जाता है आपके लिए, वेन सॉन्ग को। तो ये हम ऐसा लिख सकते हैं इसके बारे में। अब हम एक चीज और जानते हैं इसी जगह के बारे में। अगर आप सिरपुर को देखो तो सिरपुर क्या है हमारे लिए, सिरपुर हमारे लिए धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक है। धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक, धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक मतलब क्या बोल रहा है, it is a symbol of religious tolerance. अब बोले सर रिलीजियस टॉलरेंस बोल रहे हैं, धार्मिक सहिष्णुता बोल रहे हैं, तो कुछ हमको एग्जांपल दीजिए। बिल्कुल एग्जांपल लेते हैं। सबसे पहले अपन देखते हैं यहाँ से क्या, शैव धर्म, शैव धर्म। दूसरा अपन यहीं से देखते हैं वैष्णव धर्म, तो दूसरा याद रखना अपन को यहीं से वैष्णव धर्म। तीसरा, तीसरा हमको याद रखना, पहले आपके लिए शैव धर्म, दूसरा याद रखना अपन को वैष्णव धर्म, तीसरा तीसरा याद रखना अपन को यहीं से क्या, बौद्ध धर्म, और चौथा अपन को याद रखना यहीं से जैन धर्म। अब देखिए इसके क्या क्या एविडेंस हमको मिलते हैं, इस एविडेंस के बारे में भी हमको बात करना चाहिए। देखिए अगर हम शैव धर्म की बात करते हैं तो हमारे पास इसी पांडु डायनेस्टी में, पांडु वंश में हमारे पास एक शासक हुए जिसे अपन क्या बोलते हैं, महाशिवगुप्त, महाशिवगुप्त बालार्जुन। ये महाशिवगुप्त बालार्जुन हैं, इन्होंने क्या किया था, यहीं पे मतलब सिरपुर में ही आपके लिए क्या किया था, <clears throat> अनेक आपके लिए बौद्ध विहारों का, अनेक सॉरी अभी मैं किसके लिए करूँ, शैव धर्म के लिए। तो हमको याद रखना इसी में क्या किए थे इन्होंने, गंधेश्वर महादेव, गंधेश्वर महादेव, और दूसरा अपने नाम पे, चूंकि इनका नाम बालार्जुन था तो बालेश्वर महादेव, या इसी को बोलते हैं बालेश्वर भट्टारक। ये दो आपके लिए शिव मंदिरों का क्या किया था, निर्माण करवाया था। देखिए अगर आप वैष्णव धर्म में देखो तो यही पांडु वंश, इसी पांडु वंश में हमारे पास एक रानी हुई, रानी वाष्टा। रानी वाष्टा ने अपने पति, अपने पति हर्षगुप्त के स्मृति में, अपने पति हर्षगुप्त के स्मृति में, हर्षगुप्त जब उनका देहांत हो जाता है, उनका डेथ हो जाता है, तो हर्षगुप्त की स्मृति में क्या करते हैं, छत्तीसगढ़ का पहलो ईटा निर्मित मंदिर, मतलब फर्स्ट रेड ब्रिक बिल्ट आपके लिए क्या बनते हैं, टेम्पल का निर्माण कराते हैं। तो देखिए ये छत्तीसगढ़ का पहला आपके लिए, छत्तीसगढ़ का पहला ईंटों निर्मित, ईंटों निर्मित मंदिर का निर्माण करवाते हैं, मंदिर का निर्माण। अब देखिए भाई ये तो ये हमको याद रखना। अब हमको याद रखना है यहाँ से बौद्ध धर्म। अगर बौद्ध धर्म की बात किया जाए तो बौद्ध धर्म के बारे में हम क्या जानते हैं। देखिए हमको पता है कि गौतम बुद्ध जी यहाँ पे आए, हमको ये भी पता है कि इसकी जानकारी हमको कहाँ से होती है, सीयू की, सॉरी हाँ सीयू की से होती है। अब देखिए हम अगर बौद्ध धर्म में देखें तो हमको यहाँ क्या मिलता है, आनंद कुटी विहार मिलता है, आनंद कुटी विहार। और दूसरा हमको यही मिलता है क्या, स्वास्तिक कुटी विहार। अभी आनंद कुटी विहार और स्वास्तिक कुटी विहार के बारे में अगर बात किया जाए तो इसका निर्माण या इसका कंस्ट्रक्शन किनके द्वारा किया गया था, महाप्रभु आनंद के द्वारा, महाप्रभु आनंद के द्वारा, महाप्रभु आनंद के द्वारा। तो ये हमको याद रखना है जी। उसके बाद अगर आप जैन स्मारक पढ़ेंगे छत्तीसगढ़ पीएससी में तो हमको जैन स्मारक कहाँ मिलता है, साम, साम करके, तो साम मतलब ऐसे साम वाला साम नहीं, एस से याद रखना अपन को सिरपुर, एस से याद रखना अपन को क्या, आरंग, उसके बाद याद रखना एम, एम से याद रखना अपन को मल्हार, और उसके बाद याद रखना एम से याद रखना महेशपुर। तो महेशपुर सरगुजा में पड़ता है और आपके लिए मल्हार बिलासपुर में पड़ता है। ये आरंग, आरंग हमको पड़ता है रायपुर में, और सिरंग सिरपुर पड़ता है अपन को महासमुंद। तो देखिए यहाँ पे भी हमको क्या मिले है, जैन स्मारक मिले। तो बताइए एक ऐसा जगह जहाँ पे जैन मोन्यूमेंट मिला है, एक ऐसा जगह जहाँ पे आपको बौद्ध मोनेस्ट्रीज मिला है, एक ऐसा जगह जहाँ पे आपको क्या मिला है, विष्णु जी का टेम्पल मिला है, और एक ऐसा जगह, जगह जहाँ पे आपके लिए क्या है, भगवान शंकर का आपको क्या मिला है, मंदिर मिला है। तो ऐसा अगर एक जगह है तो अपन क्या बोल सकते हैं, धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक या it is the symbol of religious tolerance in Chhattisgarh. तो ये जगह है आपके लिए कौन सा, सिरपुर। अब देखिए ये तो आप इतना जगह बता दिए। लास्ट में जब अपन कोई ऐसा बड़ा क्वेश्चन बनाए तो बड़े क्वेश्चन में हमको एक चीज का बहुत विशेष ध्यान रखना है कि हम इसके बारे में कुछ विशेष बोले।
कुछ विशेष लिखें, कुछ स्पेशल लिखें, तो हम क्या बोल सकते हैं, छत्तीसगढ़ का ये सबसे बड़ा, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा हमारे लिए क्या है जी, आपके लिए पुरातात्विक आर्कियोलॉजिकल, लार्जेस्ट आर्कियोलॉजिकल साइट है, पुरातात्विक स्थल है। दूसरा हम क्या बोल सकते हैं आपके लिए, छत्तीसगढ़ में शैव, वैष्णव, आपके लिए बौद्ध एवं क्या बोल सकते हैं अपन, जैन धर्म, जैन धर्म की मूर्तियां, स्टैचूस एवं आपके लिए क्या बोला, स्मारक। स्मारक मतलब मोन्यूमेंट, स्मारक भी क्या हुए हैं, प्राप्त हुए हैं। तो ये जगह बता सकते हैं कि एक ऐसा जगह है जहां का चहुमुखी विकास हुआ था, ऑलराउंडर डेवलपमेंट हुआ था, तो इसलिए आपको पूछा जाता है आपके लिए सिरपुर। अगर हम इसी सिरपुर को जिन पॉइंटों में अपन क्या किए उसको लिखे, अब देखिए हम क्या बोले थे, सिरपुर हमारे लिए एक पुरातात्विक, ऐतिहासिक, प्राकृतिक एवं धार्मिक स्थल है, जैसे मैंने आपको बताया था। देखिए उसके बाद हम पढ़े थे कि ये कौन से नदी के किनारे में था, तो ये महानदी के किनारे में स्थल छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा पुरातात्विक स्थल। हमको ऐसा रहता है कि सर कौन से लाइन को अपन को क्या करना है, अपन को अंडरलाइन करना है, तो मैं बता रहा हूँ आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब अगला देखिए, उसके बाद याद रखना है अपन को क्या, जिसमें पुरातात्विक खुदाई कौन करवाया था, डॉक्टर गंगाधर मोरेश्वर दीक्षित ने। और कब कराया था आपके लिए, 1953 से ये 1955, ये जो सिक्स ये टाइम पीरियड में इन्होंने क्या कराया था, इसको बनवाया था। और ये छत्तीसगढ़ में पहला लाल ईंटों निर्मित मंदिर था। ये आपका शुरू का दो नंबर हम लिख दिए। अगर सिरपुर को दो नंबर में भी पूछता था हम इतना लिख देते तो हमारा काम बन जाता। देखिए अब हम बोले थे अलग अलग और अपन क्या बनाए थे इसका पॉइंट। अब हम बोले थे छत्तीस सिरपुर का ऐतिहासिक महत्व, तो हम क्या बोले थे, बभ्रुवाहन की राजधानी थी जिसे अपन क्या बोलते थे, चित्रांगनपुर। गौतम बुद्ध जी अपने जीवन के कितने तीन माह यहीं पे व्यतीत किए थे, हम बताए थे। इसकी जानकारी अवदान शतक से होती है और इसकी पुष्टि वेनसान के यात्रा वृत्तांत सीयूकी से होती है। ये दो नंबर और और अगला दो नंबर हम ऐसे क्या करें, छोटे छोटे पार्ट में चीजों को डिवाइड कर ले। अगर हम डिवाइड कर लेते हैं, हम उसको दिखा पाते हैं कि हम अपने किस चीजों को अपन यहाँ बताने की कोशिश कर रहे हैं करके। देखिए अगला याद रखना सिरपुर का इतिहास। सिरपुर के इतिहास में हम बोले थे कि हमारे पास सरबपुरी और पांडु डायनेस्टी दोनों के राजधानी होने का गौरव प्राप्त होता है। और इस आपके लिए शहर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था, महासुदेवराज के द्वारा। और इसको राजधानी किसको बनाया, किसके द्वारा बनाया गया था, प्रवरराज प्रथम के द्वारा। और यहाँ पे मैं बोला था पांडु डायनेस्टी क्या करता है, सिरपुर को अपना प्रशासन क्या बोलते हैं राजधानी मान के सभी राजाओं के द्वारा यहीं से प्रशासन किया जाता है। ये मैं आपको बताया था कि नहीं, तो ये हमको याद रखना। अब देखिए अगला, उसके बाद बोला था सिरपुर का वैश्विक महत्व। तो वैश्विक महत्व में हम क्या देखे थे, चीनी यात्री वेन सॉन्ग के द्वारा 639 में आपके लिए यहाँ पे क्या किया गया, यात्रा किया गया, जिसमें सिरपुर और मल्हार का यात्रा किया। अब इसमें इन्होंने सीयूकी में छत्तीसगढ़ को क्या बोला, किया सलो शब्द से संबोधित किया, मेंशन किया, एड्रेस किया, और ये इसको क्या करता है, वैश्विक पटल पे या ग्लोबली क्या करता है, इसको फेमस करता है। हम ये चीजों को देखें तो देखिए आपको चीजें कैसी लगी आप मेरे को एक बार बताएं। मैं केवल आपको एक डायरेक्शन देने की कोशिश कर रहा हूं कि किस प्रकार से आप चीजों को बेहतर लिख सकते हैं, हमारे पास जो कंटेंट है उसको हम कैसे पॉइंट वाइज लिख सकते हैं। अब देखिए ये तो हो गया हमारे लिए सिरपुर का। अगर आपको चीजें अच्छी लग रही हो तो मैं जरूर चाहूंगा कि आपको इसको लाइक करें। अगर आप इसको अभी देख रहे हैं, बाद में देख रहे हैं, एक करोड़ साल बाद देख रहे हैं, तो भी आप एक लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, इसलिए ताकि जैसे हम टीचर्स आते हैं, हमको शुरू में आपके लिए देखते हैं तो हम अगर इसको बात को वीडियो को बाद में देखते हैं, हमको बड़ा अच्छा लगता है कि हमने कोशिश किया था, एक प्रयास किया था। अगर एक बच्चे के लिए भी क्या होता है, सफल होता है, तो हमको लगता है कि हाँ हम उस बच्चे तक पहुंच पाए जिसके लिए ये वीडियो की जरूरत थी, उसको आवश्यकता थी, उसको नीड था करके। क्लियर जी? तो चलिए आगे बढ़े क्या। अब अगला अगला क्वेश्चन हम लोग लेते हैं आपके लिए कौन सा, देखिए ये ये तो मैं आपको बताया था ना कि ये धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक है, और यहाँ पे देखो शिव मंदिर भी मिला है अपन को। उसके बाद मैं बोला था आपको दो ठो विहार मिला है। उसके बाद मैं बोला था यहीं पे बहुत सारे बौद्ध विहार मिला है करके, और लास्ट में बोला था विशेष लिखने के लिए, जिसमें मैं क्या बोला था कि शैव धर्म का, वैष्णव धर्म का, बौद्ध धर्म का और जैन धर्म की मूर्तियां एवं स्मारक प्राप्त हुई है, और ये पुरातन गौरवशाली इतिहास का क्या है, परिचायक है। तो इस प्रकार से हमको चीजों को याद करने का, जानने का, लिखने का एक बार कोशिश करना है। अगर हम एक पैटर्न को एक बार पकड़ लेते हैं तो ये पैटर्न हमको दूसरे चीजों में भी आपके लिए क्या देता है, फायदा देता है। चलिए अब अगला अगर प्रश्न देखें हम लोग, अगला प्रश्न क्या लिखा है, राजिम में, राजिम के सॉरी राजिम के पुरातात्विक एवं ऐतिहासिक महत्व का वर्णन कीजिए। चलिए जी, अब हम लोग इसके लिए बात करते हैं तो ये क्या है हमारे लिए, राजिम पुरातात्विक एवं ऐतिहासिक स्थल पर क्या कीजिए, इसका वर्णन कीजिए। देखिए अगर हम बात करते हैं तो पहला पिछला क्वेश्चन हम लोग किसको लिए थे, सिरपुर। तो सिरपुर के जैसा ही राजिम को लिखने का प्रयास करते हैं शुरू के दो नंबर में या पहले पैराग्राफ में। अगर हम इस क्वेश्चन को मान लो आठ नंबर में लेते हैं तो हम इसका क्या करेंगे, चार पैराग्राफ में इसको क्या करेंगे, लिखने की कोशिश करेंगे। और हम पहले से कंटेंट डिसाइड कर लेते हैं कि अपन को क्या क्या चीजों पर बात करनी है। देखिए पहला राजिम को अपन जैसे सिरपुर को क्या लिए किए थे कि ये हमारे लिए क्या है, एक ऐतिहासिक स्थल है। दूसरा क्या बोले थे, ये एक पुरातात्विक स्थल है, आर्कियोलॉजिकल साइट है। तीसरा हम बोले थे कि ये हमारे लिए एक धार्मिक स्थल है। और उसके बाद चौथा चौथा हम क्या बोले थे कि ये हमारे लिए एक प्राकृतिक स्थल है। तो ये चारों के चारों जगह सेटिस्फाई करते हैं किसको, राजिम को। उसके बाद हम उसमें सिरपुर में क्या लिए थे, एक नदी लिए थे। तो ये भी आप अगर देखोगे तो राजिम को, राजिम क्या है आपके लिए, त्रिवेणी संगम पे है।
त्रिवेणी संगम पे, ट्राई जंक्शन पे है। अगर ये ट्राई जंक्शन को देखा जाए, तीन जंक्शन को देखा जाए तो हमारे पास तीस न, तीन नदी है, एम, एस और पी। तो एम से क्या बोलते हैं अपन जी? महानदी। एस से क्या बोलते हैं जी अपन? सोंडूर। और पी से क्या बोलते हैं जी अपन? यहाँ पे पैरी। तो ये हमको तीन चीजों को याद रखना है आपके लिए। यहाँ से क्या महानदी, दूसरा सोंडूर और तीसरा हमको क्या याद रखना है? पैरी। अब देखिए आप अगर यहाँ से चीजों को देखेंगे तो हमारे लिए क्या क्या चीजें, अब देखिए अब हम वहां पे क्या देखते थे कि ये किसी और जगह से, अब देखिए राजिम को अगर देखा जाए तो ये त्रिवेणी संगम के वजह से इसको क्या बोला जाता है आपके लिए? छत्तीसगढ़ का प्रयाग या प्रयाग ऑफ छत्तीसगढ़ बोला जाता है। अब ये प्रयाग में क्या होता है, हमारे पास कुंभ लगता है कि नहीं लगता जी? बिल्कुल लगता है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या लगता है, राजिम कुंभ का आयोजन होता है। अगर ये राजिम कुंभ का आयोजन देखा जाए या ऑर्गेनाइज ऑफ राजिम कुंभ देखा जाए तो इसका आयोजन जो होता है ऑर्गेनाइज, इसको कब किया जाता है? तो देखिए ये हमारे पास क्या होता है, माघ पूर्णिमा। इस माघ पूर्णिमा से आपको अगर बात किया जाए तो माघ पूर्णिमा से महाशिवरात्रि, तो ये माघ पूर्णिमा से महाशिवरात्रि तक चलता है। तो ये हमको याद रखना है जी कि, और ये अब पूछेंगे कि ये कब प्रारंभ हुआ, तो ये जो इसका स्टार्टिंग हुआ था या प्रारंभ हुआ था ये हुआ था हमको 2005 से। तो ये हमको याद रखना है जी, बोलो या सुनो। तो ये हमको इतना सारा चीजों को अपन को करते करते जानने जानने, तो ये हमारे लिए दो नंबर में इतना हो जाएगा। अगले दो नंबर में हम क्या देखे थे, वहां सिरपुर का ऐतिहासिक महत्व देखे थे ना, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, राजिम का ऐतिहासिक महत्व। अगर राजिम का ऐतिहासिक महत्व देखा जाए तो देखिए अगर हम क्या बोले थे, वहां पे वैदिक काल मिला था, वैदिक काल में उत्तर वैदिक काल मिला था, तो वहां हम सिरपुर में बात किए थे किसको, महाभारत काल को लेके। यहाँ पर राजिम में बात करेंगे किसको, रामायण काल को लेके। अगर हम रामायण काल या रामायण पीरियड की बात करते हैं तो यहाँ पे माता सीता ही थी। तो माता सीता ने यहाँ पर, माता सीता ने अपने हाथ से, अपने हाथ से क्या किया था, एक रेत से शिवलिंग निर्माण किया था, शिवलिंग निर्माण, ठीक है जी, अ शिवलिंग मेड बाय सैंड। तो ये जो शिवलिंग को, शिवलिंग का जो आपके लिए स्टेब्लिशमेंट हुआ था, ये आपके लिए किसके द्वारा किया गया था, माता सीता द्वारा किया था। इसी को चूंकि इनके कुल देवता थे महादेव, तो इसीलिए इस महादेव का नाम क्या पड़ा है आपके लिए, कुलेश्वर महादेव। अब देखिए ये कुलेश्वर महादेव कहाँ सिचुएटेड है या कहाँ पे स्थित है, अगर ये देखा जाए तो ये हमारे लिए कहाँ है जी, ये हमारे लिए त्रिवेणी संगम पे ही है, ट्राई जंक्शन पे ही है, त्रिवेणी संगम में। अब इसी त्रिवेणी संगम में हम थोड़े देर पहले ट्राई जंक्शन में हम देखे थे कि यहीं पे क्या होता है, हमारे पास राजीव महाकुंभ होता है। तो हमको याद रखना कुलेश्वर महादेव, और कुलेश्वर महादेव यहीं पे हम क्या बोले थे, राजीव महाकुंभ होता है आपके लिए, तो सॉरी राजिम कुंभ होता है करके। अब देखिए हमको राजिम कुंभ पे एक बार चर्चा कर चुके हैं तो हम दोबारा नहीं जाएंगे क्योंकि एक चीज को बार बार रिपीट नहीं कर सकते, हमारे पास कंटेंट बहुत ज्यादा है। देखिए दूसरा कुलेश्वर महादेव को देखा जाए तो ये हमारे लिए क्या है, पंचकोशी धाम का केंद्र है। तो पंचकोशी धाम का केंद्र, सेंटर पॉइंट ऑफ पंचकोशी धाम। अगर बोल रहे हो सर पंचकोशी धाम क्या है, तो हम अभी थोड़ा देर में चर्चा कर लेते हैं कि पंचकोशी धाम क्या है। तो हमको चर्चा करना पड़ेगा यहाँ पे पंचकोशी धाम। देखिए जी, हम पहले दो नंबर चर्चा कर लिए, ये दूसरा पैरा हमारे लिए हो गया और ये हो गया हमारे लिए तीसरा पैरा। तो अगर हम तीसरे पैरा में पंचकोशी धाम का क्या करें, चर्चा करें, तो देखिए ये सेंटर है और सेंटर में है हमारे लिए राजीव। तो ये राजीव हमको सेंटर में याद रखना। और इसके पांच साइड, एक दो तीन चार और ये पांच, हमको पांच यहाँ पे मंदिर ले लेना है। तो पहला जगह है हमारे लिए कौन सा, चंपारण्य। दूसरा हमको याद रखना यहीं से एक जगह कौन सा, ब्राह्मणी। उसके बाद हमको यहीं से एक जगह लेना है कौन सा जी, पटेवा। उसके बाद यहीं पे हमको क्या लेना है, एक जगह आपके लिए फिंगेश्वर, और यहीं पे हमको एक जगह लेना है कौन सा, कोपरा। तो ये याद रखना है कोपरा। अब देखो हर जगह एक एक महादेव बैठे हैं, सब महादेव के बारे में बात किया जाए तो ये जो आपके लिए चंपेश्वर में है तो इनको बोला जाता है चंपेश्वर नाथ, या इन्हीं को बोला जाता है चंपेश्वर महादेव। दूसरा ब्राह्मणी में जो महादेव है इन्हीं का नाम है आपके लिए क्या, ब्राह्मणेश्वर महादेव, ब्राह्मणेश्वर महादेव। उसके बाद अगर देखा जाए पटेवा, पटेवा में हमारे लिए कौन सा, पटेश्वर महादेव है कि नहीं जी। उसके बाद अगर देखा जाए फिंगेश्वर, फिंगेश्वर का नाम थोड़ा चेंज होता है तो हमको इसमें थोड़ा केयर करना पड़ेगा। तो फिंगेश्वर का बोलते हैं फर्नेश्वर महादेव या फर्नेश्वर नाथ। अब उसके बाद देखना चाहिए हमको किसको, कोपरा। कोपरा को भी बोलते हैं आपके लिए कोपरेश्वर महादेव या कोपरेश्वर नाथ, हम जैसे बोले हमारे ऊपर है। तो देखिए ये एक सर्किट बनता है, ये आपके लिए ऐसा पंचकोशी धाम, ये देखो जी ऐसा ये सर्किट बनता है ऐसा, ये पांच, तो पांच जगह का सेंटर जगह है ये राजिम। राजिम में है आपके लिए कुलेश्वर महादेव, तो ये इसकी बात करता है। अब ये कुलेश्वर महादेव की खास बात ये है, अगर हम ये पंचकोशी यात्रा को करें तो सबसे पहले हमको यही जाना पड़ेगा, जल अर्पण करना पड़ेगा। उसके बाद हम पांचों को क्या करेंगे, घूमेंगे। लास्ट में भी फिर आके क्या करना पड़ेगा, हमको जल का अभिषेक करना पड़ेगा, किसमें, कुलेश्वर महादेव में। तब ये जो पंचकोशी यात्रा है, इसका जो यात्रा है उसको सफल माना जाता है। तो हमको ये याद रखना है। तो देखिए हम पहले पॉइंट में क्या बोले थे, राजिम के बारे में, दूसरे पॉइंट में इसके इतिहास के बारे में बताया, तीसरे पॉइंट में हम बता दिए आपके लिए क्या, पंचकोशी धाम। लेकिन हम उसमें क्या बताते थे और महत्व बताते थे कि आपके लिए राजिम में क्या क्या हुआ करके। अब सॉरी सिरपुर में, तो सिरपुर में हम बोले थे कौन कौन आया था करके, लेकिन हमको तो यहाँ नहीं मिलता, तो हम क्या करें सिरपुर के बारे में, सॉरी राजिम के बारे में थोड़ा और चर्चा कर ले। राजिम, राजिम को क्या बोल सकते हैं हम, धार्मिक सहिष्णुता का परिचय, धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक। अब बोले सर धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक या सिंबल ऑफ रिलीजियस टॉलरेंस कैसे हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। अब देखिए कैसे कैसे। सबसे पहले तो हमको यहाँ पे देखना है कि हमारे पास क्या है, एक शिव मंदिर है। इस शिव मंदिर में थोड़े देर पहले हम देखे कि इस शिव मंदिर का नाम है कुलेश्वर महादेव। अब ये कुलेश्वर महादेव का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? माता सीता द्वारा। माता सीता अपने हाथ से करी थी इसको, माता सीता, माता सीता अपने हाथों से। अब देखिए दूसरा, दूसरा अपन देखते हैं यहीं पे विष्णु मंदिर। जैसे अपन कहाँ देखे थे जी, बिल्कुल सिरपुर में देखे थे ना, गंधेश्वर और बालेश्वर, तो यहाँ कुलेश्वर। वहां विष्णु मंदिर में क्या था, लक्ष्मण मंदिर सिरपुर था। यहाँ पे आपके लिए एक मंदिर है जिसे अपन बोलते हैं राजीव लोचन मंदिर। अगर ये राजीव लोचन मंदिर के बारे में बात किया जाए तो राजीव लोचन मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। और ये बताया गया था, ये बनवाया गया था किसके लिए, आपके लिए नल नागवंशी शासक थे हमारे पास, नल नागवंश डायनेस्टी के शासक। इनका क्या नाम था आपके लिए, इनका नाम था हमारे लिए क्या, तो नल नागवंशी शासक, इनका नाम था हमारे लिए क्या, सॉरी मैं भूल जा रहा हूँ जी, जस्ट मिनट। नल नागवंशी शासक, हाँ ये विलासतुंग, विलासतुंग के द्वारा, कई बार बोलते बोलते होता है ना दिमाग थोड़ा भच हो जाता है, तो वैसा हो गया था। तो आपको याद रखना विलासतुंग द्वारा नल नागवंशी ये शासक थे और इनके द्वारा राजीव लोचन मंदिर को बनवाया गया। इसी आप ले विष्णु मंदिर देखोगे तो इसी के बाजू में आपको रामचंद्र मंदिर भी मिलेगा, रामचंद्र मंदिर। ये रामचंद्र मंदिर का भी निर्माण किसके द्वारा कराया गया था, विलासतुंग के द्वारा ही कराया गया था। यहीं पे आप जाओगे तो आपको लोमस ऋषि आश्रम भी मिलेगा, लोमस ऋषि आश्रम। तो आपको लोमस ऋषि आश्रम याद रखना, एक आश्रम मिलेगा अपन को यहीं पे। और हमको याद रखना यहीं पे हमको एक और चीज मिलता है, हमको दो पुरातात्विक स्थल मिलते हैं यहीं पे, पुरातात्विक स्थल पैरी नदी के किनारे, बैंक ऑन सिटी। तो ये पुरातात्विक स्थल देखा जाए तो बैंक ऑन सिटी है कौन सा आपके लिए, पैरी नदी के किनारे, पैरी नदी के किनारे। अगर ये पैरी नदी के किनारे देखा जाए तो दो जगह है। पहला जगह का क्या नाम है जी हमारे पास, पहले जगह का नाम है सीताबाड़ी और दूसरे जगह का नाम है सिरकट्टी। सिरकट्टी और सीताबाड़ी, ये अपन को याद रखना राजिम में ही लिया जाता है इसको। तो देखिए हम चीजों को अगर लिखने का कोशिश करें तो हमको बस पॉइंट बताना है कि हम उसको कैसे बेहतर ढंग से लिख पाए। अगर हम ऐसे लिखेंगे तो जो हम हम हमारा पेपर चेक कर रहा है वो जो है वो थोड़ा मजबूर होगा कि इतना मेहनत किया, इतने सटीकता से, इतने बारीकी से चीजों के ऊपर एनालिसिस करके लिख रहा है। तो अब देखिए लास्ट में हम क्या बोले थे, हम उसमें भी क्या लिखे थे विशेष, हमको यहाँ पे भी लिखना है, यहाँ पे क्या विशेष, विशेष विशेष में हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, वहां हम लिखे थे कि अलग अलग मूर्तियां स्मारक मिली हैं, हम यहाँ लिखेंगे कि शैव धर्म से, वैष्णव धर्म से, और यहाँ पे आपके लिए किससे, शैव धर्म वैष्णव धर्म से, आपके लिए आश्रमों से, और आपके लिए बोल सकते हैं क्या अलग अलग मंदिरों से या अलग अलग संप्रदायों से क्या है ये आपके लिए संबंधित स्थल है। और इसी को बोला जाता है छत्तीसगढ़ का प्रयाग, छत्तीसगढ़ का प्रयाग। तो अगर हम हमारे पास बड़ा क्वेश्चन आए कौन सा, चार नंबर का, आठ नंबर का या पंद्रह नंबर का, तो हमको जरूर कोशिश करना है कि आठ नंबर के क्वेश्चन में, पंद्रह नंबर के क्वेश्चन में लास्ट में अपन क्या करें, एक विशेष लिख दें और चीजों को खत्म करें। अब देखिए अगर इसी को मैं क्या करूं देखूं तो ये क्या होगा, देखिए सिरपुर को अपन क्या बोले थे, सॉरी राजिम को, राजिम एक पुरातात्विक, ऐतिहासिक, प्राकृतिक एवं धार्मिक स्थल है। यह महानदी, सोंडूर और पैरी के त्रिवेणी संगम, मैं आपको ट्राई जंक्शन बोला था इसीलिए इसे छत्तीसगढ़ का प्रयाग बोलते हैं। और प्रत्येक वर्ष 2005 से माघ पूर्णिमा से महाशिवरात्रि तक यहाँ क्या किया जाता है, राजिम कुंभ का आयोजन किया जाता है। शुरू के दो नंबर, अगले दो नंबर के लिए हम क्या बोले थे, राजिम का इतिहास। राजिम एक रामायण कालीन स्थल है जहां पे रामायण काल में माता सीता द्वारा रेत से शिवलिंग निर्माण किया गया था, जिसे वर्तमान में क्या बोला जाता है, कुलेश्वर महादेव। और यह महादेव मंदिर सोंडूर, पैरी और महानदी के किसमें, त्रिवेणी संगम पर है, और जिसे ही क्या बोला जाता है, पंचकोशी धाम का केंद्र। अब अगला बिंदु में बताया था कि आपके लिए पंचकोशी धाम क्या होगा, ये तीसरा, तो इसको अगर इसको भी दो नंबर में लिखे तो ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, पंचकोशी धाम का केंद्र। अब राजिम का कुलेश्वर महादेव छत्तीसगढ़ में पंचकोशी धाम का यात्रा का प्रारंभिक एवं अंतिम बिंदु में बताया था, जलाभिषेक किया जाता है। और अन्य महादेव जैसे फिंगेश्वर में फणेश्वर बताया था, चंपेश्वर में चंपेश्वर महादेव बताया था, ब्राह्मणी में ब्राह्मणेश्वर महादेव, कोपरा में कोपरेश्वर महादेव और पटेवा में पटेश्वर महादेव। उसके बाद हम एक बोले थे कि धार्मिक सहिष्णुता का परिचय या सिंबल ऑफ रिलीजियस टॉलरेंस। तो देखिए नल नागवंशी शासक विलासतुंग के द्वारा क्या बनवाया गया था, राजीव लोचन मंदिर और रामचंद्र मंदिर का निर्माण कराया गया था। कालांतर में पृथ्वीदेव द्वितीय द्वारा इन दोनों मंदिरों का क्या कराया गया था, जीर्णोद्धार। और यही हम पढ़े थे लोमस ऋषि आश्रम है। और लास्ट में मैं बोला था कि हमको एक विशेष लिखना है, तो हम बोले थे कि राजिम में सौ वैष्णव और शाक्त समुदाय से संबंधित अनेक स्थल मंदिर हैं, जिसमें राजिम में सीताबाड़ी और सिरकट्टी पुरातात्विक स्थल है। और लास्ट में याद रखना देश का सबसे प्राचीनतम बंदरगाह होने के यहाँ पे साक्षी या प्रमाण हमको मिलते हैं। तो हमको चीजों को ऐसे थोड़ा देखते देखते चलना है ताकि हम चीजों को बेहतर कर सके। ये आज की वीडियो के लिए हम इतना रखते हैं। अगले वीडियो में आप मेरे कमेंट करके बता सकते हैं कि सर कौन से वीडियो को आप आपको और चाहिए या कौन से टॉपिक में मैं चीजों को आपको बनाऊं। आपको अगर ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा तो आप क्या करें, एक लाइक करें, कमेंट करें। और Komal Sir का पढ़ाना आपको कैसा लगता है, कंपटीशन Community का आपके लिए एफर्ट कैसे लगता है। जैसे हमारा थीम है कि पढ़ाई रुकेगी नहीं, तो बस पढ़ाई रुकेगी नहीं, उसी लिए हम ये मेहनत करते हैं ताकि आपके लिए एक एक कंटेंट क्या है रामबाण साबित हो आपके पेपर के लिए, आपके सफलता के लिए। क्योंकि कहा जाता है कि जो मेहनत किया जो मेहनत करता है वो जाना जाता है, जो मेहनत करता है वो जाना जाता है। और अगर मेहनत करने के बाद वो किस, किसी दिन कुछ भी बन गया, उस दिन से वो पहचाना जाता है। तो कंपटीशन Community चाहता है कि आपको जाना भी जाए और आपको मेहनत के वजह से, आपके प्रतिभा के वजह से आपको पहचाना भी जाए। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार और जय छत्तीसगढ़। अपन मया अपन द्वार, अपन मया अपन दुलार अपन प्यार हमारे कंपटीशन Community के पूरे टीम के साथ बनाए रखूं। मिलबो मिलबो अगला वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार और जय छत्तीसगढ़।